Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए, आज का जो टॉपिक है पॉलिटिकल साइंस चल रहा है, तो इसमें जो है political theory में आज हम कवर करेंगे उदारवाद। जो विचारधारा हो गया था, विचारधारा में जो है पहला टॉपिक है उदारवाद, ठीक है। और बाकी बचे हुए लेक्चर आप देखने के लिए प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो हम देखेंगे उदारवाद, ठीक। अब सबसे पहले ये देखते हैं कि उदारवाद है क्या, liberalism. तो इसको उदारवाद हम क्यों कहते हैं? तो उदारवाद ये होता है कि ऐसा समाज, ऐसा देश जहाँ पर व्यक्ति की स्वतंत्रता हो, समानता हो, ठीक है, अधिकार मिले हों और राज्य या सरकार का हस्तक्षेप न्यून हो, मतलब ना के बराबर हो, ठीक है, तो उसे ही हम उदारवाद कहते हैं। बहुत ही मतलब लिबरल होना चाहिए। कोई भी शासन व्यवस्था है, कोई भी समाज है, तो वहाँ की जो शासन प्रक्रिया है वो एकदम लिबरल होना चाहिए। और लिबरल होने के साथ साथ मान लिया राज्य का जो है, जैसे मान लिया नहीं, मतलब उदारवाद में ये होता है, उदारवाद में ये कहा गया है कि जो मतलब यहाँ तक ये कहा गया है कि राज्य का नियंत्रण बाजार पर भी नहीं होना चाहिए, आर्थिक व्यवस्था पर भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। उदारवाद में तो ये कहा गया है, मतलब पूंजी जो आर्थिक प्रणाली है ये बाजार के आधार पर छोड़ देना चाहिए, उदारवाद में ऐसा कहा गया है। तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं शास्त्रीय उदारवाद। शास्त्रीय उदारवाद, ठीक। अब शास्त्रीय उदारवाद सबसे पहले इसका शास्त्रीय उदारवाद जो आया तो ये वैदिकवाद के विरोध में आया, मध्यकालीन में आया था, सामंतवादी परंपरा के विरोध में आया, राजतंत्रीय शासन था उसके विरोध में आया, पोपशाही व्यवस्था के विरोध में आया, ठीक है। और उदारवाद को जो है हम, उदारवाद को जो है हम मध्यम, उदारवाद को हम मध्यम वर्ग की विचारधारा भी कहते हैं। उदारवाद को जो है हम मध्यम, मध्यम वर्ग की विचारधारा भी कहते हैं, ठीक है। ये अब उसके बाद में ये देखते हैं कि उजार उदारवाद जो है, शास्त्रीय उदारवाद का उद्भव हुआ, इसका विकास हुआ, किस कारण से इसका विकास हुआ, किस किस कारण से इसका उद्भव हुआ, कारण क्या थे। तो कारण देखिए, उस समय मध्यकालीन में जो है पुनर्जागरण आंदोलन जो है प्रारंभ हुआ था, पुनर्जागरण आंदोलन, ठीक है, आंदोलन चालू हो गए थे, धर्म सुधार आंदोलन, ठीक।
वाणिज्यिक क्रांति शुरू हो गया था सोलह सौ ईस्वी में, ठीक है, सोलह सौ सोलहवीं शताब्दी के आसपास जो है, ठीक। औद्योगिक क्रांति भी शुरू हो गया था, औद्योगिक क्रांति, औद्योगिक क्रांति, ठीक। संचार साधनों का विकास होने लगा था, संचार, संचार साधनों का विकास भी होने लगा था, ठीक। उसके बाद में यूरोपीय समाज में जो है मध्यम वर्ग का उदय होने लगा था, ठीक है। तो इन कारणों से जो है शास्त्रीय उदारवाद की उत्पत्ति हुई, ठीक है। अब इसको हम देखते हैं उदारवाद की अर्थ क्या है, उदारवाद का अर्थ और परिभाषा को अब हम देखते हैं, ठीक है। तो इसको कई विचारक हैं और वो विचारक जो है अपने अपने अनुसार जो है उदारवाद की परिभाषा को जो है परिभाषित किए हैं। जैसे हैकर हैं, इसमें एक विचारक ये अपने अनुसार कहे हैं, दूसरे हैं लास्की, ठीक, और एक विचारक हैं रिचर्ड, रिचर्ड बेहयम, ठीक है। तो जो हैकर हैं, तो हैकर कहते हैं कि जो उदारवाद है, शास्त्रीय उदारवाद है, ये राजनीति के शब्दकोश में प्रचलित शब्दावली है। हैकर ऐसा कहते हैं। हैकर कहते हैं कि ये कुछ नहीं है, बस एक प्रचलित शब्दावली है, ठीक है, शब्दकोश में प्रचलित शब्दावली है। लेकिन अगर लास्की की बात करते हैं तो लास्की कहते हैं कि जो शास्त्रीय उदारवाद है ये सिद्धांतों का समुच्चय नहीं बल्कि मन की आदत है। ऐसा कौन कहते हैं? लास्की कहते हैं। लेकिन अगर हम रिचर्ड वेहयम की बात करते हैं तो रिचर्ड वेहयम कहते हैं कि शास्त्रीय उदारवाद की विचारधारा में जो है व्यक्ति की स्वतंत्रता में विश्वास करना ही, व्यक्ति की स्वतंत्रता में विश्वास करना ही उदारवाद है, ठीक है। यह कहते हैं रिचर्ड वेहयम, ठीक है। अब हम देखते हैं शास्त्रीय उदारवाद की विशेषता क्या है, इसकी विशेषता को देखते हैं, क्या क्या ऐसी क्वालिटी है शास्त्रीय उदारवाद की कि इसको हम शास्त्रीय उदारवाद नाम दिए, ठीक है। liberalism, लिबरल बोलते हैं, ठीक है। तो क्या होना चाहिए, अब देखिए इसमें एक विचारक है बारबारा, बारबारा, बारबारा गुडविन। तो बारबारा गुडविन ने कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं बताई हैं शास्त्रीय उदारवाद की, इसको हम देख लेते हैं। ये कहते हैं कि शास्त्रीय उदारवाद में जो है स्वतंत्रता होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? स्वतंत्रता, ठीक। स्वतंत्रता के साथ साथ व्यक्ति की तार्किकता होनी चाहिए, तार्किकता होनी चाहिए और इस स्वायत्तता भी होनी चाहिए व्यक्ति की। ये शास्त्रीय उदारवाद का एक फीचर्स है, ठीक है। दूसरा इन्होंने ये बताया कि सरकार, सरकार या राज्य का निर्माण या शासन का निर्माण जो है ये व्यक्ति की, व्यक्ति की सहमति पर होना चाहिए, व्यक्ति की सहमति और समझौते के आधार पर होना चाहिए। मतलब बारबारा गुडविन ने कहा कि जो सरकार का निर्माण होना चाहिए, अगर सरकार का निर्माण होता है तो व्यक्ति की सहमति और समझौते के आधार पर ही होना चाहिए। ये शास्त्रीय उदारवाद की एक विशेषता है, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है तो शास्त्रीय उदारवाद नहीं है, उस समाज में उदारवाद की संकल्पना नहीं हो सकती है, ठीक है। इसीलिए अब देखिए, अभी हम बात की है कि शास्त्रीय उदारवाद की उत्पत्ति कैसे हुई, तो राजतंत्रीय शासन व्यवस्था के खिलाफ में हुआ। अब राजतंत्रीय मतलब राजतंत्र खत्म किया जाए, जो वंशानुगत चला आ रहा, आ रहा है कि राजा जो है वंश के आधार पर चुने जाते थे, तो यहाँ पर यही कहा गया है कि शास्त्रीय उदारवाद में यही कहा गया कि व्यक्ति को जो है स्वतंत्र छोड़ देना चाहिए, तार्किक होना चाहिए व्यक्ति, स्वायत्त होना चाहिए, किसी का अधिकार नहीं होना चाहिए व्यक्ति पर। दूसरा ये कहा गया कि अगर सरकार का निर्माण होता है तो व्यक्ति की सहमति और समझौते के आधार पर होना चाहिए, ना कि राजतांत्रिक शासन होना चाहिए, ठीक है, सामंतवादी व्यवस्था नहीं होना चाहिए, ये दूसरा फीचर्स है, ठीक है। तीसरे फीचर की बात करते हैं, शासन हमेशा, शासन, शासन जो है ये संवैधानिक, संवैधानिक, संवैधानिक एवं विधि का शासन होना चाहिए, विधि का शासन होना चाहिए, ठीक है, ये हाँ। और फिर चयन की स्वतंत्रता होनी चाहिए। अगला विशेषता है चयन की विशेषता होनी चाहिए, चयन की विशेषताएं, ठीक, चयन की विशेषता, ठीक, किसी भी वस्तु, चीज या वस्तु को चयन की विशेषता होनी चाहिए। अवसर की समानता, अवसर की समानता होनी चाहिए, सामाजिक न्याय होना चाहिए, सामाजिक न्याय होना चाहिए, ठीक है, सोशल जस्टिस। और अगला इन्होंने बताया कि सहिष्णुता होनी चाहिए। अगर ये चीज़ें, ये तत्व विद्यमान है किसी भी समाज में, तो वह समाज जो है उदारवादी समाज है, ऐसा ये विशेषताएं हैं कुछ, ठीक है। अब हम देखते हैं शास्त्रीय उदारवाद। तो शास्त्रीय उदारवाद में जो है, शास्त्रीय उदारवाद, शास्त्रीय उदारवाद, ठीक है। अब शास्त्रीय उदारवाद में जो है राज्य की तुलना में जो है व्यक्ति को ज़्यादा महत्व दिया गया है, व्यक्ति को जो है ज़्यादा महत्व दिया गया है राज्य की तुलना में, ठीक। ये शास्त्रीय उदारवाद में ऐसा है क्योंकि ये कहा गया है व्यक्ति जो है, शास्त्रीय उदारवाद में कहा गया है कि व्यक्ति जो है राज्य का निर्माण करता है, ठीक। व्यक्ति जो है राज्य का निर्माण करता है और व्यक्ति राज्य का निर्माण इसलिए करता है क्योंकि वो अपने हितों को सुरक्षित रखना चाहता है, अपने हितों की पूर्ति के लिए व्यक्ति राज्य का निर्माण करता है। अतः शास्त्रीय उदारवादियों के अनुसार राज्य एक कृत्रिम संस्था है, क्योंकि राज्य का निर्माण व्यक्ति के द्वारा किया गया है और व्यक्ति अपनी हितों की सुरक्षा के लिए, हितों की पूर्ति के लिए राज्य का निर्माण करता है। ठीक है, इसीलिए व्यक्ति ज्यादा महत्वपूर्ण है राज्य की तुलना में। व्यक्ति है तो राज्य है, ऐसा किस विचारधारा में कहा गया है? शास्त्रीय उदारवाद में ऐसा कहा गया है। ठीक है, ये देखते हैं। अब हम बात करते हैं अगर शास्त्रीय उदारवाद का दार्शनिक आधार, दार्शनिक आधार की बात करते हैं तो ये दार्शनिक आधार जो है हॉब्स एक विचारक हैं, वो विचारक हैं हॉब्स, और हॉब्स के विचारों में जो है पाया जाता है। हॉब्स कहते हैं, हॉब्स कहते हैं कि व्यक्ति जो है, हॉब्स कहते हैं व्यक्ति जो है, व्यक्ति विवेकशील है, व्यक्ति जो है विवेकशील है, ठीक, व्यक्ति विवेकशील है, व्यक्ति जो है तार्किक है। हॉब्स का कहना है कि व्यक्ति विवेकशील है, व्यक्ति जो है तार्किक है, व्यक्ति अपने हितों की पूर्ति के लिए, हितों की पूर्ति के लिए जो है, हितों की पूर्ति के लिए प्रयत्नशील रहता है, प्रयत्नशील रहता है। ठीक है, हॉब्स कहते हैं। परंतु, परंतु यहाँ पर जो है हॉब्स को जो है, हॉब्स को हम उदारवादी विचारक नहीं मानते हैं। उदारवादी विचारक इनको ना मानने का एक रीजन है क्योंकि ये जो है शासन व्यवस्था को मानते हैं कि शासन व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जहां पर पूर्ण सत्तावादी राज्य का स्थापना हो। तो ये पूर्ण सत्यावादी, पूर्ण सत्यावादी राज्य की संकल्पना करते हैं। मतलब ये कहते हैं कि व्यक्ति विवेकशील भी है, तार्किक है, अपने हितों की पूर्ति के लिए जो है प्रयत्नशील रहता है, लेकिन शासन राज्य, लेकिन राज्य की संकल्पना इन्होंने पूर्ण सत्यावादी राज्य की संकल्पना दी है। ठीक है, तानाशाही राज्य की संकल्पना इन्होंने किया, इसीलिए जो है हॉब्स को हम उदारवादी विचारक नहीं मानते हैं। लेकिन अगर ये माना जाए कि कौन से ऐसे विचारक हैं जिन, जिन्होंने जो है एक झलक दिया, उदारवाद का एक झलक दिया, तो हॉब्स हैं। ठीक है, लेकिन अगर यहीं पर हम बात करते हैं कि उदारवाद, शास्त्रीय उदारवाद का जनक किसे कहा जाता है, तो ये जनक हैं जॉन लॉक। जनक की अगर बात करेंगे तो ये है जॉन, जॉन लॉक, ठीक, जॉन लॉक। ठीक है, अब जॉन लॉक को इसलिए कहते हैं क्योंकि जॉन लॉक ने सबसे पहले क्या किया, जो हॉब्स ने पूर्ण सत्यावादी राज्य की संकल्पना किए थे, पूर्ण सत्यावादी राज्य की संकल्पना किए थे, इसका इन्होंने खंडन किया और इन्होंने अलगाव कर दिया, अलगाव किया, राज्य और व्यक्ति के बीच अलगाव कर दिए जॉन लॉक। और जॉन लॉक कहते हैं कि राज्य का कार्य सिर्फ व्यक्तियों की सुरक्षा करना है। मतलब ये कहते हैं कि रा, राज्य का निर्माण तो किया जाता है, सीमित राज्य का काम हमेशा सीमित और संवैधानिक होना चाहिए, संवैधानिक होना चाहिए, ठीक है, संवैधानिक शासन होना चाहिए, ठीक है, बस इतना काम होना चाहिए राज्य का। राज्य का हमेशा काम सीमित और संवैधानिक शासन होना चाहिए, ठीक है, पर जॉन लॉक ये कहते हैं, ठीक है। और इसमें एक विचारक आते हैं बेंथम, ठीक, और बेंथम महोदय कहते हैं कि ये जो समाज है, ये समाज है, समाज जो है व्यक्तियों, व्यक्तियों का योग मात्र है। बेंथम कहते हैं समाज जो है व्यक्तियों का योग मात्र है, ठीक है, व्यक्तियों का योग मात्र है सिर्फ, ठीक है, ये कहते हैं बेंथम। इसीलिए, इसीलिए बेंथम के अनुसार शास्त्रीय उदारवादियों का समाज जो है अणुवादी प्रतीत होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि उदारवाद जो शास्त्रीय उदारवाद है तो इसको हम सामाजिक रूप में देखते हैं, आर्थिक रूप में देखते हैं और राजनीतिक रूप में, ठीक है। तो सामाजिक रूप में भी देखेंगे, शास्त्रीय उदार को सामाजिक रूप में देखेंगे, आर्थिक रूप में देखेंगे, ठीक है, आर्थिक रूप और राजनीतिक रूप, ठीक, इन देखते हैं, ठीक है। अब देखिए सामाजिक रूप में अगर देखते हैं, अगर हम देखते हैं सामाजिक रूप में, ठीक, तो देखिए सामाजिक रूप में अगर देखते हैं शास्त्रीय उदारवाद को तो कहा गया है कि व्यक्ति जो है तार्किक होता है और विवेकशील होता है, ठीक, इसीलिए, इसीलिए सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था की जांच जो है, इसीलिए सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था की जांच हमेशा जो है तर्क एवं विवेक के आधार पर होना चाहिए, ना कि परंपराओं के आधार पर होना चाहिए। ये सामाजिक रूप में शास्त्रीय उदारवाद की संकल्पना किया गया है, ठीक है। और अगर आर्थिक रूप की अगर बात करते हैं तो आर्थिक रूप में ये कहा गया है कि राज्य का हस्तक्षेप जो है, राज्य का हस्तक्षेप जो है अर्थव्यवस्था में न्यूनतम हस्तक्षेप होना चाहिए, न्यूनतम। और न्यूनतम हस्तक्षेप इसलिए होना चाहिए, राज्य को सिर्फ इतना ही करारोपण लगाना चाहिए जिससे जो सुरक्षा दे रहे हैं, जैसे हमारे पुलिस हुए, ये सब हुए, तो उनके खर्च के लिए, सुरक्षा के लिए न्यूनतम करारोपण करना चाहिए, बाकी राज्य को खुला छोड़ देना चाहिए। आर्थिक रूप में ऐसा कहा गया है, ठीक है। क्योंकि ये कहते हैं आर्थिक रूप में शास्त्रीय उदारवाद की संकल्पना ये कहा गया है कि मानव जो होता है, जो मानव है या मनुष्य है, ये उत्पादक है, ठीक, उत्पादक है, और इसे जो है उत्पादक होने के नाते जो है विनियमन तथा वितरण करने वाले व्यक्ति को जो है खुला छोड़ देना चाहिए, उस पर किसी भी प्रकार का लिमिटेशन नहीं लगाना चाहिए, ठीक है, बस कर इतना लेना चाहिए जितना सुचारू रूप से शासन व्यवस्था संचालित किया जा रहा हो। ठीक है, ये ऐसा कहा गया है। और कोई व्यापार या व्यवसाय करने के लिए मनाही नहीं होना चाहिए, आर्थिक रूप में ऐसा कहा गया है आर्थिक व्यवस्था में। और अपनी संपत्ति को मानव बेचने और रखने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए। ठीक है, राज्य का मतलब न्यूनतम हस्तक्षेप होना चाहिए अर्थव्यवस्था में। ये संकल्पना उदारवादी उदारवादी विचारधारा में किया गया है। अगर हम बात करते हैं पर राजनीतिक, राजनीतिक रूप में देखते हैं अगर शास्त्रीय उदारवाद को, ठीक है, तो यहाँ पर भी कहा गया है कि शक्तियों का हमेशा पृथक्करण होना चाहिए, शक्तियों का, शक्तियों का पृथक्करण होना चाहिए, पृथक्करण होना चाहिए। ठीक है, ये। और उसके बाद में राजनीतिक रूप में शक्ति संतुलन होना चाहिए, शक्ति संतुलन होना चाहिए। ठीक है, निष्पक्ष चुनाव होना चाहिए, निष्पक्ष चुनाव होना चाहिए, चुनाव उत्तरदायी शासन होना चाहिए, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार होना चाहिए। ठीक है, और प्रेस की स्वतंत्रता होनी चाहिए, न्यायपालिका की स्वतंत्रता होनी चाहिए, अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा होनी चाहिए, ऐसा उदारवादी विचारधारा में कहा गया है। अब हम बात करते हैं राज्य की प्रकृति। शास्त्रीय उदारवाद में राज्य की प्रकृति कैसे होगी, ठीक है, राज्य का स्वरूप कैसा होगा, ये देखते हैं। तो अब देखिए, सबसे पहले राज्य की प्रकृति में संसदीय सरकार होनी चाहिए या संसदीय शासन व्यवस्था होनी चाहिए। ठीक है, संसदीय सरकार, ठीक। अब बात करते हैं संसदीय सरकार के समर्थक जो हैं, ये वही है हमारे जॉन लॉक साहब, जॉन लॉक, ठीक, ये हैं। और ये कहते हैं, ये कहते हैं, जॉन लॉक कहते हैं, जॉन लॉक के अनुसार संसदीय शासन सरकार होनी चाहिए। और ये कहते हैं कि करारोपण का निर्धारण जो है, करारोपण का निर्धारण जो है ये संसद के द्वारा होना चाहिए। ठीक है, ना किसी राजा महाराजा और सामंतवादी के तहत होना चाहिए। ठीक है, ये कहते हैं। और जो भी संसदीय सरकार के तहत जो भी सरकार बनेगी उसका, उसका जो शासन व्यवस्था होनी चाहिए वो बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सीमित होना चाहिए। ठीक है, मतलब इन्होंने कहा कि राज्य होनी चाहिए हमेशा, राज्य होना चाहिए अहस्तक्षेपवादी राज्य होना चाहिए, अहस्तक्षेपवादी। ठीक है, अहस्तक्षेपवादी राज्य की संकल्पना जो है किया गया है। और इसी में ये कहते हैं, हस्तक्षेपवादी राज्य में ही कहते हैं कि पितृ, पितृसत्ता का अभाव होना चाहिए और समझौते का जो है, समझौते की स्वतंत्रता होनी चाहिए। ठीक है, ये दो बात कहते हैं। ये एग्जाम में पूछा गया है कि लॉक ने जो है शास्त्रीय उदारवाद में जो है हस्तक्षेपवादी राज्य में कि किन दो चीज़ों की अभाव की बात किए हैं, तो पितृसत्तात्मक सत्ता की अभाव की बात किए हैं और समझौते की स्वतंत्रता होनी चाहिए, बिना समझौते की स्वतंत्रता नहीं होना चाहिए। ठीक है, सहमति और संवैधानिक शासन होना चाहिए, ऐसा कहते हैं लॉक।
अब लॉक ये भी कहते हैं, लॉक कहते हैं कि राज्य की प्रकृति में राज्य का स्वरूप ऐसा है कि राज्य एक आवश्यक बुराई है। राज्य जो है, राज्य एक आवश्यक बुराई है, ठीक है, आवश्यक बुराई है। ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि राज्य इसलिए होनी चाहिए, राज्य इसलिए होना चाहिए क्योंकि शासन सीमित और संवैधानिक शासन बना रहे। रात्रि पहरी के रूप में इसकी संकल्पना इन्होंने किया है। पहरी राज्य के रूप में राज्य की राज्य को इन्होंने परिभाषित किया है लॉक ने। लॉक कहते हैं कि जैसे कोई नाइट वॉच, नाइट वॉचमैन होता है, रात में जो है हमारी सुरक्षा के लिए जो है पहरेदारी करता है, ऐसे राज्य होनी चाहिए। अब हम एग्जाम्पल लेते हैं, मान लिया रात में कोई नाइट पहरेदारी कर रहा है, कोई वॉचमैन पहरेदारी कर रहा है, तो वो सुरक्षा में किससे कराता है? चोर ना आ जाए कहीं पर, कोई सामान गायब ना हो जाए कहीं से, ठीक है, इस चीज़ की सुरक्षा देते हैं। इसकी सुरक्षा नहीं देते हैं कि वो हमारी नींद को डिस्टर्ब करें, हमें जगा दें, ठीक है। तो इसीलिए कहा गया है एक आवश्यक बुराई है, राज्य एक आवश्यक बुराई है जो हमें इन चीज़ों से बचाएगा, लेकिन हमें किसी प्रकार की तकलीफ राज्य नहीं देगा। नकारात्मक पुलिस की संकल्पना इन्होंने किया, पहले राज्य की संकल्पना लॉक ने किया, और संवैधानिक शासन की बात की है लॉक, ठीक है, ये राज्य की प्रकृति होनी चाहिए। अब देख लेते हैं, एक छोटा सा टॉपिक है हस्तक्षेपवाद। हस्तक्षेपवाद, हस्तक्षेपवाद, ठीक, ये है। अब इसमें देखते हैं कि लॉक ने जो एक परिभाषित किया हस्तक्षेपवाद, तो ये कहते हैं सबसे पहले आर्थिक, आर्थिक गतिविधि में जो है, आर्थिक गतिविधि में जो है, आर्थिक गतिविधि में जो है हस्तक्षेप बिल्कुल नहीं होना चाहिए। वह हस्तक्षेप इतना होना चाहिए, संसदीय सरकार होनी चाहिए और करारोपण इतना लगाया जाए जिससे एक नकारात्मक पुलिस या जो पहरी राज्य है उसके खर्च को चलाया जा सके। बस इतना हस्तक्षेप होना चाहिए बाजार में। और बाजार में जो है नियंत्रण, नियंत्रण हमेशा जो है हस्तक्षेपवाद में नियंत्रण हमेशा जो है बाजार के आधार पर होना चाहिए। जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं, राज्य ये डिसाइड ना करे कि कौन चीज़ें क्या कैसे बिकेंगी, ये बाजार पे छोड़ देना चाहिए। जैसे उत्पादन होगा, जिस प्रकार से मांग होगी, उसी हिसाब से किसी चीज़ की मूल्य में बढ़ोतरी और कमी होगी। ये हस्तक्षेपवादी उदारवादी जो है संकल्पना किया गया है शास्त्रीय उदारवाद में। और एक महोदय आते हैं एडम स्मिथ, वो भी अहस्तक्षेपवाद को जो है एडम स्मिथ महोदय जो हैं ये कहते हैं कि हस्तक्षेपवाद का मतलब है अदृश्य हाथ की संज्ञा, अदृश्य हाथ की संज्ञा, ठीक है।
ठीक, ये एडम स्मिथ कहते हैं। और एडम स्मिथ कहते हैं कि सभी व्यक्तियों को खुला छोड़ देने से जो है समूचे समाज का भलाई हो जाएगा। एडम स्मिथ ऐसा कहते हैं कि हस्तक्षेपवाद का मतलब ये होता है, एडम स्मिथ कहते हैं कि हस्तक्षेपवाद का मतलब ये होता है कि अगर हम सभी व्यक्तियों को खुला छोड़ दें, उन, उनको किसी प्रकार का लिमिटेशन न लगाया जाए, उनको अगर किसी प्रकार से सीमित न किया जाए, खुला छोड़ दिया जाए, तो पूरे समाज का भला हो जाएगा। ऐसा कौन कहता है? एडम स्मिथ कहते हैं। ठीक है, अब इसमें हम देखते हैं शास्त्रीय उदारवाद और लोकतंत्र। शास्त्रीय उदारवाद, उदारवाद और लोकतंत्र, ठीक है, ये देखते हैं। हम्म। अब देखिए शास्त्रीय उदारवादी जो है, शास्त्रीय उदारवादी जो है लोकतंत्र को जो है, लोकतंत्र को जो है साधन मानते हैं, साधन मानते हैं और व्यक्ति को जो है साध्य मानते हैं, और व्यक्ति को साध्य मानते हैं। ठीक, शास्त्रीय उदारवादी हमेशा जो है लोकतंत्र को साधन मानते हैं और व्यक्ति को साध्य मानते हैं। ठीक, ये। और शास्त्रीय उदारवादी मूलतः जो है, शास्त्रीय उदारवादी मूलतः जो है व्यक्तिवादी विचारधारा है, ऐसा लोकतंत्र में कहा गया है। अगर हम बात करते हैं कि अगर बात करते हैं तो ये व्यक्तिवादी है। अब व्यक्तिवादी इसलिए है क्योंकि व्यक्ति को जो है, व्यक्ति की स्वतंत्रता को जो है केंद्रीय महत्व दिया गया है। व्यक्ति की जो स्वतंत्र स्वतंत्रता है इसी को केंद्रीय महत्व प्रदान किया गया है। और लोकतंत्र है क्या? लोकतंत्र में समानता होना चाहिए, अधिकार होना चाहिए, ठीक है, स्वतंत्रता होनी चाहिए, अधिकार होनी चाहिए, अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण होना चाहिए, तो यही तो लोकतंत्र है। तो स्वतंत्रता अगर शास्त्रीय उदारवाद है तो लोकतंत्र को ये कहीं ना कहीं परिभाषित कर रहा है, क्योंकि यहाँ भी व्यक्ति को प्राथमिक माना जा रहा है, राज्य को जो है सेकेंडरी माना जा रहा है। यहाँ पे व्यक्ति की स्वतंत्रता को जो है केंद्रीय महत्व प्रदान किया जा रहा है और लोकतंत्र को जो है साधन माना गया है। उदार शास्त्रीय उदारवाद में जो है लोकतंत्र को साधन माना गया है, व्यक्ति को साध्य माना गया है। इसके मतलब ये हुआ कि शास्त्रीय उदारवाद जो है व्यक्तिवादी विचारधारा भी है, व्यक्ति के स्वतंत्रता पे ज़्यादा जोर देता है, व्यक्ति के अधिकार पे ज़्यादा जोर देता है, ठीक है। और लोकतंत्र के द्वारा जो है, और शास्त्रीय उदारवादी कहते हैं कि लोकतंत्र अगर है तो लोकतंत्र में स्वतंत्रता, समानता, ठीक है, और अधिकार, बहुत सारी, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों का जो है मिश्रण हो जाता है लोकतंत्र। और लोकतंत्र के द्वारा हमें स्वतंत्रता की संरक्षित किया जाता है। अगर लोकतंत्र है तो वहाँ पे हमारे स्वतंत्रता जो है, स्वतंत्रता स्वतंत्रता संरक्षित होगी और स्वतंत्रता में और ज़्यादा से ज़्यादा वृद्धि होगा।
और अगर स्वतंत्रता में ज़्यादा वृद्धि हो रहा है, इसके मतलब ये जो है व्यक्तिवादी परंपरा की ओर बढ़ रहे हैं, समाज जो है व्यक्तिवादी हो रहा है, ठीक है। इसीलिए अगर स्वतंत्रता है, स्वतंत्रता को बनाए रखना है तो लोकतंत्र साधन के रूप में प्रयोग होगा, और लोकतंत्र अगर साधन के रूप में प्रयोग होगा तो व्यक्ति अपने आप में साध्य हो जाएगा। और साध्य इसलिए होगा क्योंकि व्यक्ति जो चाहता है, व्यक्ति व्यक्ति अभी व्यक्ति इसलिए क्योंकि व्यक्ति जो है, जैसे एक विचारक हैं तो वो कहते हैं, उनका नाम है बेंथम, और बेंथम कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति का मूल उद्देश्य होता है ज़्यादा से ज़्यादा सुख प्राप्त करना। तो अगर लोकतंत्र हम साधन मान लेते हैं, लोकतंत्र अगर साधन है और साधन है तो लोकतंत्र आया तो उसमें हमें स्वतंत्रता, समानता और बहुत सारी चीज़ों जो हम सामाजिक मूल्य हैं वो हमें प्राप्त हो जाएगा। और अगर प्राप्त हो गया तो व्यक्ति को ज़्यादा से ज़्यादा स्वतंत्र होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा वो खुश रहेगा, सुखी रहेगा, ठीक है। तो यही तो व्यक्तिवादी है, और यही अगर व्यक्तिवाद है तो शास्त्रीय उदारवाद है, और शास्त्रीय उदारवाद है तो यही उपयोगितावाद है। उपयोगितावाद तो उपयोगितावाद को जो है किसने बढ़ाया? बेंथम ने बढ़ाया, ठीक है। अभी देखेंगे आगे। तो ये होता है लोकतंत्र के द्वारा जो है स्वतंत्रता को संरक्षित एवं वृद्धि किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, अब नेक्स्ट इसमें है शास्त्रीय उदारवाद तथा उपयोगितावाद। अभी हम इसी में चर्चा भी कर ली है, शास्त्रीय उदारवाद एंड उपयोगितावाद। तो उपयोगितावाद को जो है बढ़ाने का काम जो है ये किए हैं बेंथम, बेंथम महोदय किए हैं, ठीक है। और बेंथम जो है उदारवाद को जो है, बेंथम जी, बेंथम जो है उदारवाद को उपयोगितावाद के रूप में देखते हैं, उपयोगितावाद, ठीक है, उपयोगितावाद के रूप में बेंथम देखते हैं। और बेंथम कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति का मूल उद्देश्य होता है ज़्यादा से ज़्यादा सुख प्राप्त करना। बेंथम कहते हैं कि प्रत्येक प्रत्येक व्यक्ति जो होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा सुख प्राप्त करना चाहता है। इसीलिए बेंथम को जो है, बेंथम को एक विचारक है शेबाइन, और शेबाइन ने जो है बेंथम को, बेंथम को जो है आमूल दार्शनिक कहा है। किसने कहा? बेन शेबाइन ने कहा। शेबाइन ने जो है आमूल दार्शनिक कहे। किसको कहे? बेंथम को कहे। कौन कहा? शेबाइन ने कहा। एग्जाम में पूछा गया है ये, ठीक है। और बेंथम कहते हैं प्राकृतिक अधिकारों की मान्यता। बेंथम ने जो है प्राकृतिक अधिकार जो मिले हैं, प्राकृतिक अधिकार जो मिले हैं इसका खंडन करते हैं और कहते हैं, खंडन करके व्यक्तिवादी विचार को जो है अपनाते हैं, ठीक है। ये बेंथम ने उपयोगितावाद में ऐसा कहे, ठीक है। अब हम देखते हैं आगे। हाँ, अब आगे है शास्त्रीय उदारवाद और समानता। शास्त्रीय उदारवाद और समानता को भी देखते हैं, शास्त्रीय उदारवाद और समानता, ठीक।
अब देखिए शास्त्रीय उदारवाद और समानता देखेंगे तो इसमें सबके लिए नैतिक समानता होनी चाहिए, नैतिक समानता होनी चाहिए, ठीक है, नैतिक समानता, और सभी व्यक्ति नैतिक रूप में समान है, ऐसा कहा गया है, ठीक है। अब देखिए उदारवाद में बस इतने ही रहेंगे, अगर आएंगे तो इसी में से आएंगे। हमें ये जानना जरूरी है कि शास्त्रीय उदारवाद है क्या, शास्त्रीय उदारवाद का कोर क्या है। तो कोर में वही, कोर में वही अभी हम आलोचना करते हैं, उसके बाद बताते हैं क्या हमें की पॉइंट याद रखने हैं शास्त्रीय उदारवाद में, बस, ठीक है। अब देखते हैं आलोचक, आलोचना। अब जाहिर सी बात है अगर आलोचना होगा तो बाद में सुधारवाद, सुधार होगा, और यही जो है शास्त्रीय उदार के, उदारवाद के बाद जो है कुछ संशोधन करके जो है कल्याणकारी उदारवाद आ गया, ठीक है, इसके बाद आता है, इसीलिए हम शास्त्रीय उदारवाद फिर संशोधन होगा, ऐसे ही ये विकसित होते चले जाते हैं, ठीक है। आगे हम देखेंगे। अब आलोचना में सबसे पहले इसके आलोचक जो थे मैकफर्सन थे, और मैकफर्सन कहते हैं कि लाक के विचारों, लाक के विचारों को जो है ये कहते हैं कि लाक के विचार जो हैं स्वायत्त, स्वायत्त मूलक व्यक्तिवाद है, ठीक है, स्वायत्त मूलक व्यक्तिवाद है, ये मैकफर्सन कहते हैं, ठीक। और क्योंकि व्यक्ति को एक अण के रूप में जो है लाक, मैकफर्सन कहते हैं कि लाक का विचार जो है स्वायत्त मूलक व्यक्तिवाद इसलिए है क्योंकि लाक जो हैं व्यक्ति को एक अण के रूप में देखे हैं, जो व्यक्ति समाज से पृथक दिख रहा है, ठीक है, ये कहते हैं। फिर इसमें कहा गया है, मैकफर्सन कहते हैं कि पूंजीपतियों और मध्यम वर्ग का ये दर्शन है। शास्त्रीय उदारवाद जो है ये पूंजीपतियों, पूंजीपतियों व मध्यम वर्ग का दर्शन है, मध्यम वर्ग का दर्शन है। इसमें समान लोगों का हित हो ही नहीं पाएगा, वंचित वर्गों का उत्थान हो ही नहीं पाएगा। और इन्हीं वंचित वर्गों का उत्थान के लिए जो है संशोधन करके जो है कल्याणकारी विचारधारा का जन्म हुआ, ठीक है, अभी हम आगे देखेंगे। तो इसलिए होगा क्योंकि देखिए अगर राज्य का हस्तक्षेप न्यून हस्तक्षेप होगा, खाली मात्र इतना हस्तक्षेप होगा जिससे हम संवैधानिक और सीमित शासन चलाने के लिए हम करारोपण करेंगे, तो पूंजीपतियों वर्ग का प्रभुत्व जो है फिर से बढ़ने लगेगा। इसीलिए आर्थिक व्यवस्था पर जो है करारोपण इस प्रकार से होना चाहिए कि समाज में और जो वर्ग के लोग हैं उनका उत्थान किया जा सके। इसीलिए जो है इसकी आलोचना किया गया है, क्योंकि इसीलिए कहा गया है कि ये जो उदारवादी विचार, शास्त्रीय उदारवादी जो विचारधारा है, ये जो है पूंजीपतियों और मध्यम वर्ग के बढ़ावा दे रहा है, ठीक है। और फिर इसमें और आलोचना किया गया है, ये कहा गया है कि व्यक्ति को अगर हम खुला छोड़ देंगे, जो व्यक्ति को अगर हम खुला छोड़ देते हैं, खुला छोड़ देते हैं तो समाज की भलाई अपने आप हो जाएगी, ऐसा कहा गया है, ठीक है।
ऐसा एडम स्मिथ के द्वारा कहा गया है, जबकि ये आंशिक रूप में त्रुटिपूर्ण है, सही नहीं है, क्योंकि सबकी स्थिति एक समान नहीं होती है। कोई हाशिए पे व्यक्ति है, वंचित वर्ग का व्यक्ति है, तो उसको खुला छोड़ देने पे वो कैसे अपना विकास कर लेगा। एडम स्मिथ ने जो ये कहा है कि उदारवादी, शास्त्रीय उदारवाद में जो है व्यक्ति को खुला छोड़ देना चाहिए तो सबकी भलाई अपने आप हो जाएगी। अब जैसे हम वर्तमान समाज में देखते हैं, अगर हम शास्त्रीय उदारवाद को फिट करते हैं तो हमारी जो कल्याणकारी, इसीलिए शास्त्रीय उदारवाद जो है हमारे वर्तमान में जो है प्रासंगिक कुछ रूप में नहीं है। इसलिए नहीं कि जैसे हम मानते हैं शास्त्रीय उदारवाद को अगर हम फिट करते हैं तो शास्त्रीय उदारवाद में यह भी कहा गया है कि आर्थिक व्यवस्था में सरकार का नियंत्रण होना ही नहीं चाहिए, एकदम नहीं होना चाहिए। अब करारोपण मतलब इतना करना चाहिए जिससे हमारी शासन व्यवस्था संचालित हो सके। तो ये बताइए, जो ये गरीब तबके के लोग हैं, जो कुछ कर नहीं सकते हैं, बेचारे गरीब हैं, विकलांग हैं, अपंग हैं, तो इनका उत्थान कैसे होगा? समाज में इनके उत्थान के लिए जो है हमें कल्याणकारी राज्य की संकल्पना की आवश्यकता हुआ, और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हम देख सकते हैं इसको। इसीलिए जो है शास्त्रीय उदारवाद जो है पूर्ण रूप में वर्तमान सरकार के लिए प्रासंगिक नहीं है, और इसमें संशोधन करके साथ साथ शास्त्रीय उदारवाद में जो है कल्याणकारी राज्य की संकल्पना भी किया गया। ठीक है, तो इसीलिए जो एडम स्मिथ महोदय कहते हैं कि व्यक्ति को खुला छोड़ देने पर जो है, अगर व्यक्ति को खुला छोड़ दिया जाए, समाज में व्यक्ति को खुला छोड़ दिया जाए तो समाज समाज की भलाई अपने आप हो जाएगी। ये बिल्कुल आंशिक एवं त्रुटिपूर्ण है, क्योंकि इसमें सभी की स्थिति समान नहीं है कि वो अपना विकास कर सके। ठीक है, तो ये हम देखे हैं शास्त्रीय उदारवाद, इसकी आलोचना भी हो गया है। ठीक है, अब हम जो आगे देखेंगे आगे देखेंगे, ठीक है, चलिए यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you, thank you. Channel को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।